हेलो दोस्तों, होप आप सभी अच्छे होंगे यार तो हमारे पैरेंट्स ने हमारे एजुकेशन के उपर जितना खर्च कर रखा है we will make sure that it turns out to be the best investment of their life तो इसी के साथ प्लेस्मेंट तो लेके रहेंगे तो यार कहा जाता है कि अगर आप किसी भी फिल्ट के अंदर हो और आप में एक लड़नी एटिट्यूड है और आप अपने आप से लॉयल हो तो आप उस फिल्ट में ग्रो कर रहे होंगे तो यार इसी के साथ जो हमारे यूट्यूब चैनल है उसका फोकस दो चीजों के होने वाला है तो जो पहला फोकस है वह का प्लेस्मेंट जर्णी को लेके तो इसमें हम बात कर रहे होंगे कि वो सारे टॉपिक्स वो सारे सब्जेक्स जो की फेवरेट होते हैं प्लेस्मेंट में जो पूछे जाते हैं जो कि किसी भी आईटी कंपनी में जाने के लिए जो चीज जरूरी होता है यार तो जो भी engineering student अपने placement की तयारी कर रहे हैं तो वो इस series को follow कर सकते हैं तो यार इसमें क्या है कि जो भी topics है जो भी subjects है जो की really important है और favorite है से उसी topics को cover किया गया है कि यार पढ़ने के लिए बहुत कुछ होता है लेकिन हम सिफ उसी topics को लेके बढ़ रहे होंगे जो की important है और ये चीज़ भी है कि अगर अगर आप इस series को बहुत ही consistency के साथ बहुत ही loyalty के साथ और बहुत ही इमांदारी के साथ पढ़ रहे हैं इस series को follow कर रहे हैं तो आप बोल सकते हैं कि आप placement फोनने के लिए ready हो you are good to go तो इसमें हम cover कर रहे होंगे यार उन सभी subject को उन सभी core subjects जो की engineering में होते हैं और IT company में के interviews में उन्चे जाते हैं तो उन सभी subject like ups हो गया है या फिर DBMS हो गया है या operating system हो गया है होंगे यार तो वीडियो अभी आनी शुरू हुई है तो यह hopefully 2-3 महिने में पूरे series को complete कर लूँगा और hopefully आपकी भी जो placement से 2-3 महिने में start होने वाली है तो इस series को आप अच्छे से follow कर सकते हैं और यार भी हो सकते हैं कि थोड़ी नहीं है इसलिए कोई से थोड़ी बोड़ी गलतिया हो तो उसके लिए माफ करना I'll definitely try to improve myself पर इसके लिए एक condition यह भी है कि आपको भी consistent होना पड़ेगा और loyalty के साथ इस video को follow करना पड़ेगा तो यार अगर आप अपने आप से इमानदार होना तो आपको success पाने से कोई नहीं रोख सकते हैं तो इसलिए आपको इसे बहुत ही इमानदारी के साथ follow करना है और तो दूसरा concept होगा हमारा वो होगा learn and grow है इसमें क्या कर रहे होंगे कि यार जो भी important चीज है जो कि हमारे life में important है लेकिन उस पर ध्यान नहीं दे पाते हैं ज के सामने easy language में रख रहे होंगे we are not expert हम भी आपके से student है एक learner है तो उन सभी topics को हम सीख के आपके सामने रख रहे होंगे यह basically true learning होगा जिसमें आप भी कुछ सीख रहे होंगे आपके feedback के थू हम भी improve कर रहे होंगे कुछ सीख रहे होंगे तो इसी के साथ यार लगे रहना है महनत करना है और बहुत ही इमानदारी से महनत करना है अपने parents को definitely proud feel कराना है और thank you and we will meet in the next video till then best of luck good day